आज जिनांग 20 जुलाई को फुल्वारी श्री थाना को मोर्निंग में सूथना मिला कि अलवा कोलोनी में एक निर्माना धीन अपार्टमेंट के ग्राउंड फ्लोर पे एक युवक का असव पड़ा हुआ है पटन दिश्टे पाया गया कि जो युवक है उसकी कलाई पे जुने सार्फ ऑब्जिक्ट से कटे हुए करनिसान है बिहार हो या बिहार की रास्थानी पटना हो खूनी वारदार थर तरफ हो रहे हैं जिहां लगतार क्राइम का ग्राफ पर रहा है लो एन ओरडर तो पूरी तरीके से द्वस्त हो गया है दिन दहारे कोई भी किसी की भी हत्या कर दे रहा है ताजा मामला पटना के फुलवारी सरीफ का है जहां आपको बता दे के फुलवारी सरीफ के अलावा कॉल्नी के नवनिर्वान मकान में एक यूबग का शव मिला है अलावा कॉनली का रहने वाला मुहम्मद तमन्ना की रूप में हुई है मौके पर पहुचे एफसल की टीम डॉग स्कुईट की टीम आस पास के इलाकों की जाच कर रही है वही घटना स्तल पर पहुचे फुलवारी सरीफ SSP दलबल के साथ इलाके की जाच कर रही है फुलवारी सरीफ अनुमंडल पुलिस पदधिकारी विक्रम सिहाग ने बताया है कि यूवक के हाथ पर किसी तेज धार से काटा गया है परिवार वालों ने बताया है कि कल्साम से ही यूवक गायब है आज सूचना मिली कि एक नव निर्मान मकान में शर्व मिला है जुसकी जाच की जा रही है पटना से सटेव फुलवारी सरीफ थाना चेतर के अलावा कॉनली पुलिस ने एक बाइस वर्सी यूवक का शर्व बढामत किया है इस संबंद में फुलवारी सरीफ सस्पी विकरम सिहाग ने बताया है कि अल्वा कॉनली निवासी मुहमद हैदर अली का पुत्र मुहमद तमन्ना कल्साम दोस्तों के साथ गया था तो वापस नहीं आया है जहां आज उसका शर्व मिला है मृतक की कलाई पर धारधार कोई चीत से नस काटा हुआ है और पाया गया है उसके पास से डिस्पोजल सुईवेगरः गराव मिला है लेता हो जहाँ प्रतम दिर्ष्टता कलाई पर नस काटने से उसकी मृत्ती होगी पलिस आज पास की CCTV फुटेज को खंगालने में जुट गई है। जो हमारा जो एस्टिमेट है कि या जो उसी से उसका डेथ हुआ होगा और जो यूवक है वो स्थान यह है अलबा को लुनिक है वो कल रात से शाथ बात से घर नहीं आया था घरवालों ने इस समंध में जो बता है कि वो हो सकता अपने दोस्तों के साथ गया हो पर अभी हम लो सब को पोश्मार्टम के लिए भेजा जा रहा है और उसके पास आगे की कारवाई है वो कि जाएगी अगर इसमें पाया जाता है कि यूवक को किसी के द्वारा हत्या कर दिया गया है तो ग्रफ्तारी की जाएगी अदर्वाइज जो जो लीगल एक्शन होगा उसको भी हां जो गटना सतल है उसके आसपास कुछ नीडल्स और सिग्रेट्स वगराइज कुछ ऐसे मैटेरियल पाया गया है जिससे प्राइमाफेसी लगता है कि यूवक है वो सकता है ड्रग का आती हो परन्तु हम लोग अभी इस कंक्लूजन पे नहीं पहुंच रहे हैं और अभी के लिए जो है इन्वेस्टिकेसन है वो ऐसे प्रेस केस की तरह है मिसको घर रहे हैं मृत का नाम है मुहमद तमना उमर लगबग 22 वर्स पिता का नाम है है एदर अल्वा को लोनी के निवासी है फिल्वारी शरीप खाना